नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड एंड buyback अनाउंस किया है। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं नौ स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीजें अनाउंस करी है एंड किस किस वैल्यूज अनाउंस करी है। साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं नौ स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से नौ स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड एंड buyback अनाउंस किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है रेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 115 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया three point two five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है नाइन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वह जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है IRCTC लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 624 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ फरवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो, बिकॉज अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है TCI लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 625 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया two point five zero rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है सेवन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है IIFL finance limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 470 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया फोर रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है सेवन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है SRF लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2151 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया three point six zero rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है सेवन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है KP energy लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 391 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया 0.25 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है वो सेवन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवन्थ ऑफ फेब की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ओरिएंट इलेक्ट्रिक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 261 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया 0.75 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से। इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है VRL logistics limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 521 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे buyback अनाउंस किया सेवन हंड्रेड रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड जो buyback का टोटल अमाउंट होने वाला है वो 61.3 करोड़ का होने वाला है। वहीं बात करें buyback की रिकॉर्ड डेट की तो वो होने वाली है टेंथ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको इस buyback का बेनिफिट चाहिए तो आपको इस कंपनी के स्टॉक्स को उसकी रिकॉर्ड डेट यानी कि टेंथ ऑफ फरवरी से दो से तीन दिन पहले परचेस करना होगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है qgo finance limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 44 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो ex date होने वाली है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी ex date यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.